हलो एवरीवन वेलकम टू माई टेक्नो वेदान चैनल फ्रेंड्स आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप अपने इमेल से किसी को भी अप्टू 10 जीवी तक पिच्चर और वीडियो फाइल्स को सेंड कर सकते हैं हमारे साथ बहुत बार ऐसा होता है कि जब हम कहीं पाटी या कहीं घूमने जाते हैं तो वहाँ की अच्छी मुवमेंट्स को हम अपने मुबाइल में कैप्चर कर लेते हैं बहले वह कोई पिच्चर हो या वीडियो फाइल्स और आजकल जितने भी मुबाइल जा रहे हैं वह ज़्यादा तर HD, Full HD या 4K में रिकॉर्डिंग करते हैं और उनका साइज बहुत लार्ज होता है और फिर हमें उस फाइल को अगर किसी को वह सेंड करना है किसी फ्रेंड या रेलेटिव को तो उसमें हमें प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती हैं पर आज मैं आपको एक ऐसी एप्लिकेशन के बारे में बताऊँगा जिससे आप अपने आइफोन या फिर एंड्रोइड डिवाइस में इंस्टॉल करके सर्फ सिंगल क्लिक में कोई भी लार्ज पिच्चर या वीडियो फाइल को सेंड कर सकते हैं फ्रेंड्स डिस्क्रिप्शन में मैंने अपनी सोशल साइट्स के लिंक दिये हैं जिसे फॉलो करके भी आप मेरे साथ जुड़े रह सकते हैं अगर आप इस एप्लिकेशन के बारे में और जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास तक जरूर देखें फ्रेंड्स आपके लिए मैं ऐसे इंट्रस्टिंग वीडियो बनाता रहता हूँ और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और आप ये जो बेल के आइकोन को देख रहे इसको एनेबल करना ना भूले जिससे आपको मेरे नियू वीडियो की अपडेट मिलती रहेंगी सबसे पहले आपको गूगल प्ले स्टोर में आना है और उपर सर्च बार में टाइप करना है वी ट्रांसफर इस लिंक पे आप क्लिक करेंगे आइकोन को जरूर ध्यान रख लिजिए वी ट्रांसफर को मैं पहले ही इंस्टॉल कर चुका हूँ इसलिए मेरे यापे ये ओप पन्षो कर रहा है आप इसे डाउनलोड करके जरूर इंस्टॉल करिए इसकी 1,000,000 डाउनलोड है 4.3 की रेटिंग है स्क्रॉल डाउन करेंगे और अगर आप इसके बारे में और जानना चाहते है तो रीड मोर पे क्लिक करके रीड कर सकते है और वैसे भी फ्रेंड्स में आ अगर आप इसके बारे में रीड करना चाहते है तो आप इहां से पूरा रीड कर लीजे और उसके बाद फ्रेंड्स यह देखिए उसमें सिंपल सा एक मैसेज लिखा हुए तो simply select your photos and videos and your friends email address and upload up to 10GB तो friends इसका मतलब है आप अपनी photos और वीडियो को up to 10GB तक किसी को भी email कर सकते है योर friend will receive an email with a download link आपके friend को एक email जाएगा जिसमें एक download link होगा click करने के बाद जो file आपने उसको send करिए वो easily download कर सकता है आप यह जो नीचे arrow का button देख रहे हैं इसमें आपने अपनी finger रखनी है और up कर देना है जैसी यह आप करेंगे आपके Android phone या iPhone की gallery open हो जागी जिसमें आपकी सारी pictures और videos है अब आप इसमें से कौन से videos को या कौन सी picture को select करना चाते है वो आप पर depend करता है example के तोर पे मैंने यह 3 select कर लिए उपर जो top में थी left side में यह तीनों videos का size show कर रहा है 173MB और right side में लिखा है next आप अपनी pictures या videos को और select करना चाते है तो gallery को यहां से open करें और यह देखे सारी आपकी list ओकन हो जाएगी यह जो next का button आ रहा है friends जैसी आप इसमें tap करेंगे tap करने के बाद आपकी window open हो गई है नीचे आपका email ID आ रहा है जैसे मेरा technovidown2079.gmail.com आप किसको file send करना चाते है उसका email ID आप उपड़ टाइप करेंगे यहां पर मैंने अपना email ID खुद का ही type कर दिये आपको demo दिखाने के लिए और नीचे जो यह message लिखा रहा है आप यहां पर कोई भी custom message कर सकते हैं और उसके बाद यह जो transfer का button है आपने इसमें tap करना है transfer पर click करने के बाद friends देखिए कुछी seconds के अंदर मेरी यहां पर processing start हो चुकी है अगर आप इसको cancel करना चाते है तो top left में जो cancel का button है आप उसपे click कर दिजे यहां फिर किसी reason से आपको pause करना पड़े right side में यह जो pause लिखा है आप इसे press करके इसको pause कर सकते हैं कुछी seconds के अंदर यह link generate हो जाएगा और उस email id पे send हो जाएगा जो मैंने type कर रहा था यह देखिए यहां से transfer हो चुका है उपर यह जो done का button है मैंने इस पर tap कर दिया अब मैं आपको उस email id पे लेके चलता हूँ जहां पर मैंने यह file send करी थी यह देखिए friends मैं अपना Gmail account open कर चुका हूँ जहां पर मैंने अपनी file send करी थी और यह mention भी कर रहा है file send to technovidant.gmail.com थोड़ा सा scroll down करूँगा और यह देखिए link आगया download link जैसी मैं इस पर click करूँगा click करने के बाद यहां पर एक option आएगी I agree यहां से आपको I agree करने और यह देखिए direct यहां से click करने के बाद download कर सकते हैं यह file 7 days तक email id में रहेगी उसके बाद automatically delete हो जागी अगर आप किसी को भी ऐसी file send कर रहे है तो within 7 days के अंदर उसे download करनी पड़ेगी और यहां पर जैसी मैं download पर click करूँगा your downloaded has started downloading आगया और उपर यह देखिए show कर रहा है arrow का button जो download हो रहा है और यह message आगे download completed तो आपने देखा कितना simple है आप सिर्फ single click से कोई भी large file को send कर सकते है चाहे हो आपकी picture है यह video file है अगर आपको यह video अच्छा लगा तो इसे like और share जरूर करें कुछ भी मुझसे पूछना चाहते है तो नीचे comment करें नेक्स्ट वीडियो के साथ मैं आपको जरूर मिलूँगा तब तक के लिए जैहिंद